elvish yadav केस में ईडी की भी एंट्री हुई है, ये बात तो आप सभी जानते हैं दोस्तों। इस वक्त इसी केस को लेकर एक बड़ी अपडेट सामने आ रही है। स्वागत है आप सभी का bollywood spy में, मैं हूं अदिति शर्मा। तो दोस्तों आप सभी जानते हैं कि इस केस में ईडी वाला नया पेंच जुड़ा था, जहां पर जो है ईडी अब सारी चीजों की तहकीकात करेगी, क्या प्रॉपर्टी है, कितनी प्रॉपर्टी है एल्विश के पास, हर एक चीज की तहकीकात की जाएगी। लेकिन इस केस पर अभी बड़ी अपडेट सामने ये आ रही है कि गौरव गुप्ता, जिन्होंने ये कंप्लेंट दायर की है, जिन्होंने केस दर्ज कराया है elvish yadav के खिलाफ और जो लगातार जो है लीगल तरीके से elvish yadav को एक के बाद एक, एक के बाद एक पेंचों में फंसा रहे हैं, फिलहाल उन्हें ईडी ने नोटिस जारी किया है, यानी कि शिकायतकर्ता को नोटिस जारी किया गया है और सबूतों के साथ पेश होने के लिए कहा गया है। लखनऊ के ही दफ्तर में, ईडी का जो लखनऊ में दफ्तर है, चौदह मई के लिए ये नोटिस जारी किया गया है और कहा गया है कि चौदह मई को उन्हें वहां पर पेश होना होगा। लेकिन गौरव गुप्ता ने लखनऊ जाने से इनकार कर दिया है। जी हां, सिक्योरिटी रीजंस की वजह से गौरव गुप्ता का ये कहना है कि वो लखनऊ में ईडी के दफ्तर में हाजिर नहीं हो सकते हैं। जो भी उनसे सवाल जवाब हो वो दिल्ली ईडी ऑफिस में ही हो, ना कि उन्हें लखनऊ जाना पड़े। और इसमें उन्होंने हवाला दिया है कि उनकी जो है उनके सिक्योरिटी रीजंस है, लाइक उनकी सुरक्षा जो है ज्यादा अहम है, तो उसी इशू की वजह से वो लखनऊ नहीं जाएंगे। यहाँ पे दोस्तों फिलहाल ये लेटेस्ट अपडेट निकलकर सामने आ रहा है और उनसे पूछताछ के बाद ईडी आगे क्या कदम उठाएगा, क्या होने वाला है, अब ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। आपको क्या कुछ लगता है कमेंट्स में बताइए जरूर। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।